सो दोस्तो आप लोग कैसे हैं? उमीद करते हैं आप लोग अच्छ होंगे और स्वस्थ होंगे साथ में बोर्ट परिच्छा के लिए काफी अच्छी तरसे त्यारी कर रहे होंगे सो दोस्तो आज के स्कलास में देखेंगे कलास 12 हिंडी सौम माक्स के बीबी आई ऑबजेक्टिव कोचन अंसर जो कि आपके फाइनल बोर्ट इकजाम के लिए काफी मौर पून है नमस्कार दोस्तो मेरा नाम सुनू आप दिखरें जो केशन बाई गोपता जोड़ो अप चैन चाहिए पर नहों चाहिए को सस्क्राइब कर ले साथ मिक बेल अकन उसको भी दवाई के लाव कली ताहले टेस वीडियो आपको मिलता रहे सब से पहले दोस्तो वीडियो को सरुक करने स्पहल वीडियो को एक लाई कर दे क्योंकि लाईक ने पैसा नहीं लगता है तो एक लाईक जरूर कर दे साथ इस वीडियो को अपने वार्सफ गरूप फेस्वुक गर भी सियर कर दे लाई वी शुडे एंजुर्स को भी त्यारी करके बहतर से बहतर अंग परापते कर सके सो दूस्तों इसे पहले का वीडियो आप लोग नहीं देखे है तो वीडियो की नीचे लिंक है या चाहें पहले लिस्ट में आपको बहुत सार वीडियो मिल जाएगा वहां से देखे सही परिशन को अच्छी तरसे याद कर ले दोस्तों आपको बता दिस वीडियो में हिंदी स्वाम माक्स के जितने परिशनी काफी महत्मुल परिशन है आपको अच्छी तरसे त्यारी करना होगा तभी जाके आप लोग अच्छी माक्स पराप्ति कर सकते हैं दोस्तों आपको बता दिस वीडियो में हिंदी स्वाम माक्स के जो ही परिशनी का एंसर आप स्वी को पहले से माल में तो नीचे जाके कोमेंट करें ताकि आप से को भी पता आप चैसके कि आपका जो त्यारी कैसा है तो चले दोस्तों इस कलास को सुरू करते एक ही करके सही परिशनी को देखेंगे तो आप लोग वीडियो को सुरू सले कि लास्तक बने रहे और सही परिशन को अच्छी तरसे याद कले जो कि आपके फाइनल बोड इकजाम के लिए कापी महात्पूल परिशन सब है दोस्तों आपको हम एक बात बता दे किसी तरह के 5 से त्यार किया है जो कि आपके फाइनल बोड इकजाम के लिए कापी महात्पूल परिशन सब है तो पांचों सेट की वीडियो देखने के लिए चाया पेना हो तो चाया को सब्सक्राइब कर लिए ताइग इसी तरह के वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले तो चलिए दोस्तों हम एक एक करके सही प्रिशन को अच्छी तरह से देखेंगे तो आप लोग वीडियो को लाज तक बनेर और सही प्रिशन को अच्छी तरह से याद कर ले जिसकिन प्या आप देखते हैं पर पर्थम प्रिशन की जाईसी ने अपनी एक आखी तुलना की से किया है जिसका जो सही एंसर है और प्रिशन का राइट एंसर दरपन से जाईसी ने अपनी एक आखी तुलना की से किया है तो दरपन से की है एक का जो सही एंसर है अलोग प्रिशने आपको यादगना कि जूटन किस चितना की रचना है तो दली चितना की रचना है दो का जो सही एंसर है जो तीन प्रिशने का प्रिशने काफी बड़ एक जहां में पूछे के प्रषणि कराएं कि धन सब्द का link नीने करें इसका निए दल्य प्रषणिया आप ये दिख दिख से चाहर प्रषणि कराएं कि अंचाहा सब्द में उपसर्ग है यह उस्तु कहाय रहाए कि अंचाहा सब्ड में उफसर्ग क्या होगा तो नीचे आप इंचे वाज पोन आपको बॉठीक में 4 ऑप्सं देखने को मिलेगा जिसका जिए सही एंसर है औपसों अईस का correct cancer जो की अन दोस्तों आप से जारें पूण सकता है उधगम सब्द का संदी विच्यद क्या है इसका जो सही आंसर है आप सो बीस का राइट एंसर उधपलस divided जाएगा 5 पर संदी का संधी विच्यद का ट्वो बा मैं पलस गम हो जाएगा तो दोस्तों इससे पहले का वीडियो आप लोग नहीं देखें तो आपके समने आई बटन दिख रहा होगा उसमें किलिक करके और वीडियो देख सकते हैं तो चले दोस्तों अगले प्रिशनिक की ओर चलती से पहले आपको बता दें अभी तक आप लोग टेलिग्राम चाल से जूरे तो जाएके जली से जूर जाए जिसका लिंक वीडियो की नीचे आपको मिल जाएगा या आपको टेलिग्राम पे जाएगा आपको सर्च करें एजूकेशन भाई गोपता जी वह आप आ जाएगा और आपनों असानी से जूर सकते हैं जूरे से आपको काफी फैदा ह एग्जाम के वक्तिक है तो आपको यह सब पर ध्यान नहीं देना क्योंकि आपको सही से यहाँ बता रहें जो आपको बता रहें उसी पर ध्यान देना ठीक है तो पर पर चार ओपसर दिया इसका यह सही एंसर है प्रेंशन का प्रेंशन देना क्योंकि बहुत सारी स्टूडेंट है जो की गलती कर देता है तो आपको ऐसा नहीं करना है तो समझ के अच्छी तरह से बना क्या ना है तभी जाए कि आपका जो result है काफी बेतर आएगा इसका जो सही answer है ओपसोवर डीस का राइट एंस है जो की एक कथा कार याज तो प्रेम चंद क्या थे तो एक कथा कार थे साथ का जो सही answer ओपसोवर डीस का correct answer है अलो प्रिशने आपी देख से जो आटो प्रिशनी का रहा है कि जल का प्रियावाची होगा जल का प्रयावाची होगा तो क्या होगा तो जल का प्रयावाची हो जाएगा वो जल का प्रयावाची सब्द क्या होगा तो लील हो जाएगा आटका जो जल का प्रयावाची सब्द क्या होगा तो लील हो जाएगा जल का प्रयावाची सब्द क्या होगा जल का प्रयावाची एंसर है खग यास तो पक्षी का प्रियाची सब्द क्या होगा तो खग हो जाएगा उन्हीं नौ का जो सही एंसर अपसोर एस का कॉरेक्ट एंसर है अलब प्रिश्णिया पी देखती दस्वर प्रिश्णि करा की दो दिन का महमान मुहावरे का अर्थ है तो दोस्तों आप से जामें पूछ सकता है दो दिन का महमान मुहावरे का सही अर्थ क्या है इसका जो सही एंसर है आपसोर एस का कॉरेक्ट एंसर है जल्द भागने वाला यास तो दो दिन का महमान मुहावरे का जो सही अर्थ होगा वो हो जाएगा जल्द भागने वाला दसका जो सही एंसर अगला प्रश्न आपी दिखते हैं, 11 प्रश्नलीец की इट की जबाब पतल से दản मुहावरे का अर्थ है, तो दोस्त्तों, आप से जाले की पूछ सकता इट का जबाब पतल से दिना मुहावरे का शाही अर्थ क्या होगा? इसका लिए उस सही एंसर है option S का correct answer है किसी की दुष्टा का करार जबाब देना है यह तो 8 की जबाब पतल से इतना मुहावरे का अर्थ होगा किसी की दुष्टा का करार जबाब देना यह बहुत सारे option के अधार पर भी आपको answer लगाना होगा इसलिए आप लोग चार ओप्सन को जरूर पढ़ेगा ठीक उसकी बाद ही एंसर आप लोग वहां गोला करें क्योंकि हो सकता है वहां पे कुछ और एंसर नहीं यारी कि ओप्सन का धार पर यह सब प्रशने का एंसर देना होगा ठीक है तो अलोग प्रशने आप लोग प्रशने करा कि तुलसी दास के सिक्चा गुरू कोन थे तो दोस्तों आपसे ज़र पूछ सकते है कि तुलसी दास के सिक्चा गुरू कोन थे तो बारा का जो सही एंसर आप सो एस का राइट एंसर है नहर्सी दास यार्सी दास तो तुलसी दास के सिक्चा गुरु कोन थे जोकि सिक्चा कुरु थे तो बारा का जों से अन्स हो अपलाइश का correct answer है तो दोस्तो अभी तैकि एस वीडों को like नहीं कैने वीडों को एक like जरूर करदे साथ इस वीडो को अपने वार्शम गुरूप फेसम गुरूप पे भी सेयर कर दे तैकि जो भी इस्टूडेट इधर से उधर भड़ा करे हुआ त्यारी नहीं कर पा रहे है तो अभी इस वीडो को देखे त्यारी करके बहते स्वेतर अंग परापते कर सके तो दस्तू आप लोग चाहाँ पे नहीं तो चाहाँ को सस्क्राइब करें साथ मिग बेल अको इसको भी दवाए के लाव करें तरह ले इस वीडो आपको मिलता रहे सबसे पहले तो चलिए दस्तू अगले परिशनी की ओर चलते है तो इसका जो सही एंसर है अपसर बाठचित क्या हो जाएगा तो डी होगा क्योंकि ललीत निमन्द याज तो बालकिस्ट बाठचित क्या है तो ललीत निमन्द है तेरा का जो सही एंसर, option D's का correct answer है यहाँ पर जो इसका answer हमको लगता है ठाट लग रहा है क्योंकि कहानी भी है, ठीक है तो हम आपको बताते हैं इसका जो सही answer होगा तो दोस्तो इसका जो correct answer है, option D's का right answer है ललीत निमन, याज तो बाल किसन बाट की रतना बाचीत क्या है तो ललीत निमन है, तेरा का जो सही answer, option D's का correct answer है अलब प्रिश्णिया आपी देख सी, चौदर प्रिश्णि करा की पक्रितिक वर्णन से समधित कैपता है अलब प्रिश्णिया आपी देख सी, परणर प्रिश्णि करा की अर्द नारुसर का किस विदा से समधित अर्द नारुसर का किस विदा से समधित अलब प्रिश्णिया आपी देख सी, परणर प्रिश्णि की परणर बाद प्रिश्णि की रचना है सुदर आपसे जैमे में पूछ सी, तो परणर प्रिश्णि की नावर सिंग यह सु परगीत और समाच किन की रचना है तो नावर सिंग की रचना है नावर सिंग यह सु परगीत और समाच की रचना है नावर सिंग यह सु परगीत और समाच की रचना है तो नीचे आप यह दिख से चार ओपसर दिया है आप से को पता है तो जल्दी से नीचे कमेंट करें इसका जोगी पूछ सकता है जूठर के लेकर को ने तो ओपर का स्वाल मिकी है अठारे का जो से चार ओपसर ओपसर का कोरेक्ट एंसर है अलब प्रिशने आप यह दिख से जो नीचे रोप्रिशनी काफी महातपूर प्रिशनी काफी रेक जामें पूछे के प्रिशनी करा है कि हस्ते हुए मेरा केलापण की लेकर है हस्ते हुए मेरा केलापण की लेकर कोर है तो मलणजी है अगर्प्रिशने आप यह दिखती 20 फृफ्रिशनी करा है कि एक लेक और एक पत्र की रस्ना कार है तो दोस्तो आप से जावें पुछ सकता है एक लेक और एक पत्र के रचना करको नहीं इसका जो सही एंसर है और इसका राइक एंसर है अला प्रशने आपने देखते कि 20 प्रशने की ओ साधा निरा के लेखक है तो दोस्तो आप से जावें पुछ सकता है ओ साधा निरा की राइटर कोर्ड है इसका जो सही एंसर है और सवसो एयसम का कौर्ड इंसर है जग जी चन्त बात हो नहीं तो ओ सणना कोर्ड है तो जग दी चद्र बातूर जी है, कि इसका जो सही इंसर ऑपसुरण इसका इसका जो सही इंसर ऑपसुरण इसका राई केंसर सिक्चा याज तो जे किरिस्ट मोती किरिवी से कोल सी रचना है तो सिक्चा उनका ही रचना है तो बाइस का जो सई अपसोर डीस का कॉरेक्ट एंसर है तो दोस्तों आपको बता दे इस वीडियो में कलाज 12 हिंदी स्वाप मार्ग्स के कुल यहाँ पे 22 परस परसम कुरू फेसम कुरू पे भी सेर कर दे ताकि और विश्टूडे जोन सके वो भी त्यारी करके 32 वेटर अंग परापते कर सके तो दोस्तों अभी तक चाय को सस्क्राइब कली साथ में बेल एक्ट उसको भी दवाय के लाव कली ताकि लेटियस वीडियो आपको मिलता रह सबसे पहले तो आप लोग चैल पर जूड़े रहे ताकि आपको अगला से बिल सके तो दोस्तों चलिए फिर मिले किसी और वीडियो के साथ जहित आपसे का दिल सुभो